हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का study with monika ojha पे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ भारत में प्रथम, भारत में पहली बार कौन-कौन सी चीज़ें हुई हैं या होने वाली हैं इस साल 2022 में। इनसे जुड़े जितने भी प्रश्न हैं वो इस वीडियो में हम कवर करेंगे। जी हाँ दोस्तों, भारत का पहला बुलेट ट्रेन, भारत का पहला ड्रोन स्कूल, भारत की पहली न्याय घड़ी, इनसे जुड़े सभी प्रश्नों को इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जो क्वेश्चंस आपके आने वाली परीक्षा में पूछे जाएंगे। इसलिए इस वीडियो को एक क्वेश्चन भी इसका मिस मत कीजिएगा, क्योंकि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके सभी परीक्षाओं के जो प्रश्न आने वाले हैं वो इसी से आने वाले हैं दोस्तों। इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करके आगे शेयर कर दीजिए, ताकि इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो हर किसी तक पहुंच सके, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से जो आपके सामने है। भारत की पहली स्टील सड़क का निर्माण कहाँ किया गया है? भारत की पहली स्टील सड़क जो बनी है उसका निर्माण हुआ है दोस्तों सूरत यानी कि गुजरात में। सेकंड क्वेश्चन है, प्रथम श्रेणी रणजी ट्रॉफी डेब्यू पर तेरह शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं साकिबुल गनी, जो कि बिहार के रहने वाले हैं। थर्ड क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक यानी कि एनएमएससी कौन बने हैं? तो ये बने हैं अशोक कुमार। फोर्थ क्वेश्चन है, भारत की पहली hundred percent plastic waste neutral करने वाली कंपनी कौन बनी है? तो ये बन गई है डाबर इंडिया लिमिटेड कंपनी, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, भारत की पहली एमआरएनए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को किस संस्थान में विकसित किया गया है? तो इसे किया गया है जिनेवा बायोफार्मा क्यूटिकल्स, जो कि पुणे महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला एआई आधारित जॉब प्लेटफॉर्म स्वराजबिलिटी को किस संस्था ने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी हैदराबाद ने, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन है, देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कौन सी आईपीएल टीम बनी है? तो ये बन गई है चेन्नई सुपर किंग्स, देश की पहली sports unicorn IPL team. Eighth question है, भारत की पहली पैरा बैडमिंटन एकेडमी कहाँ स्थापित की गई है? तो ये स्थापित की गई है लखनऊ यूपी में।
नाइन्थ क्वेश्चन है, भारत की पहली यूएनडीपी युवा जलवायु चैंपियन कौन बनी है? तो ये बन गई है प्राजक्ता कोली। टेंथ क्वेश्चन आता है, एक महीने में 92.6 करोड़ से अधिक यूपीआई लेन देन की उपलब्धि हासिल करने वाला देश का पहला बैंक कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड यानी कि पीपीबीएल बैंक। ठीक है, इलेवेंथ क्वेश्चन है, 2022 में जूनियर नंबर एक बनने वाली भारतीय पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो ये बन गई हैं तस्नीम मीर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ट्वेल्थ क्वेश्चन है, भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन फ्री गांव कौन सा बनेगा? तो ये बनेगा कुमलांगी गांव जो कि केरल में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, थर्टींथ क्वेश्चन कह रहा है, जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन सा बन गया है? जल मेट्रो परियोजना वाला ये बन गया है कोची। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने स्वच्छ जल एवं जल सुरक्षा के लिए भारत का पहला digital water data bank aquarium को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है कर्नाटक की सरकार ने। ठीक है, फिफ्टींथ क्वेश्चन है, भारत का पहला विश्व शांति केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा गुरुग्राम हरियाणा में। सिक्सटींथ क्वेश्चन है, भारत का पहला ड्रोन स्कूल कहाँ खोला गया है? ड्रोन स्कूल दोस्तों खोला गया है ग्वालियर मध्य प्रदेश में और ये भारत का पहला ड्रोन स्कूल है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस सेवा कहाँ पर शुरू की गई है? तो ये शुरू हुई है चेन्नई तमिलनाडु में। एटीन्थ क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित बोल्ट जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो बोल्ट जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय हैं दीपक धर। ठीक है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे द्वारा देश का पहला केबल रेल ब्रिज कहाँ बना है? तो केबल रेल ब्रिज बन गया है जम्मू कश्मीर में और ये भारत का पहला रेलवे है। ट्वेंटी क्वेश्चन है, नदियों में light navigation mobile app launch करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये ऐप लॉन्च किया है असम की सरकार ने। ठीक है, ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, भारत में पहला बुलेट ट्रेन का स्टेशन 2024 तक कहाँ बनेगा? बुलेट ट्रेन का जो स्टेशन होगा जो 2024 तक बन जाएगा वो है सूरत गुजरात में।
ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली यानी कि national single window system NSWS के साथ एकीकृत होने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो ये है दोस्तों जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला अन्य क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय यानी कि OECM किसे घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है अरावली जैव विविधता पार्क को, जो कि गुरुग्राम में है। 24 क्वेश्चन है, भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क यानी कि इंडियाज फर्स्ट जियोलॉजिकल पार्क किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा जबलपुर यानी कि मध्य प्रदेश में। 25 क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन ईवी चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर खुला है? तो ये खुल गया है गुरुग्राम हरियाणा में। ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन है, भारत का पहला ग्रामीण नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा केरल राज्य में और ये भारत का पहला ग्रामीण नवाचार केंद्र होगा। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, भारत की पहली डिजिटल न्याय घड़ी यानी कि डिजिटल जस्टिस क्लॉक जिसे कह सकते हैं, ये किस राज्य के हाई कोर्ट में लगी है? तो ये लगी है गुजरात में। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, भारत का पहला heli hub, India first heli hub कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गुरुग्राम हरियाणा में। ठीक है, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के पहले स्नो मैराथन का आयोजन कहाँ हुआ है? स्नो मैराथन का आयोजन दोस्तों हुआ है लाहौल स्पीति यानी कि हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, थर्टी क्वेश्चन कह रहा है, भारत की पहली एल्यूमिनियम बॉडी वाली मेट्रो हल्की ट्रेन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है कोलकाता पश्चिम बंगाल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैर इंटरनेट उपयोगकर्ताओं को डिजिटल भुगतान की पेशकश करने वाली भारत की पहली महारत्न कंपनी कौन सी बनी है? तो ये बनी है दोस्तों भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल। ठीक है, थर्टी टू क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन यानी कि एनईवीए कार्यक्रम के माध्यम से पेपरलेस मोड में विधानसभा सत्र आयोजित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बन गया है नागालैंड। थर्टी थ्री क्वेश्चन कह रहा है, फसल विविधीकरण सूचकांक यानी कि क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है तेलंगाना।
थर्टी फोर क्वेश्चन है, भारत का पहला स्वदेशी ड्रेसर समुद्री जहाज बनाने के लिए ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने किस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड यानी कि केसीएल कंपनी के हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, थर्टी फाइव क्वेश्चन है, केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने भारत के पहले virtual smart grid knowledge centre यानी कि एस जी के सी और इनोवेशन पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है मानसर, हरियाणा में। थर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन है, भारत की पहली मेडिकल सिटी इंद्राणी मेडिसिटी कहाँ स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी पुणे, महाराष्ट्र में। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, भारत का पहला artificial intelligence and robotics technology park जो है वो कहाँ खोला जाएगा? तो दोस्तों ये खोला जाएगा बेंगलुरु, कर्नाटक में। ठीक है, थर्टी एट क्वेश्चन है, डिजिटल भूमि दस्तावेजों की डोर स्टेप डिलीवरी की सुविधा देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बन गया है बिहार। ठीक है, थर्टी नाइन क्वेश्चन है, यमुना पावर लिमिटेड यानी कि बी वाई पी एल द्वारा भारत का पहला smart manage TV charging station कहाँ पर खोला गया है? तो ये खोला गया है न्यू दिल्ली में। और आज का लास्ट फोर्टी क्वेश्चन है, कार्बन न्यूट्रल खेती के तरीकों को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बन गया है केरल राज्य। सो गाइस, आज की मेरी इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी मत भूलेगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के एक इंटरेस्टिंग और मज़ेदार नॉलेजेस वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।